नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ नेहा। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी ने तीन विवादित कृषि कानूनों को लेकर किसान आंदोलन के दौरान मारे गए किसानों को मुआवजे देने के मुद्दे पर मंगलवार को लोकसभा में स्थगन प्रस्ताव का नोटिस दिया। राहुल गांधी किसान आंदोलन के दौरान मारे गए 500 से अधिक किसानों की एक सूची रिपोर्ट के मुताबिक यह सूची आज लोकसभा के पटल पर रखेंगे। इससे पहले राहुल गांधी ने कृषि कानून विरोधी आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों का रिकॉर्ड सरकार के पास नहीं होने को लेकर शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर असंवेदनशील और कायराना तरीके से व्यवहार करने का आरोप लगाया और कहा कि उन्हें मानवता दिखाते हुए इन शहीद किसानों के परिवारों को उचित मुआवजा प्रदान करना चाहिए। राहुल गांधी ने शुक्रवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सरकार के पास मृत किसानों का कोई रिकॉर्ड तक नहीं है। उनको ये तक नहीं मालूम है कि किन 700 किसानों ने आंदोलन के दौरान शहादत दी। हमने थोड़ा काम किया। पंजाब की सरकार के पास 403 नाम हैं, जिनके परिवार वालों को हमारी सरकार ने 5-5 लाख रुपए का मुआवजा दिया है। एक सौ बावन किसानों के परिवारों के सदस्यों को हमने नौकरी दी है और बाकी लोगों को भी नौकरी देने वाले हैं। उन्होंने कहा कि आंदोलन के समय जान गंवाने वाले किसानों की सूची यहाँ है, जिसमें 503 नाम है। बाकी किसानों के नाम सार्वजनिक रिकॉर्ड से हमारे पास हैं। उनको सत्यापित करने के बाद सरकार सभी ऐसे 700 से अधिक किसानों के परिजनों को मुआवजा दे, जिनकी मौत आंदोलन के दौरान हुई। गांधी ने दावा किया कि सरकार कोरोना महामारी में मारे गए लोगों और किसान आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों के परिवारों को मुआवजा नहीं देना चाहती है, जिस वजह से वह मौत के आंकड़े स्वीकार नहीं कर रही है। हल ने, राहुल ने जोर देकर कहा कि प्रधानमंत्री और सरकार को मानवता दिखाते हुए किसान आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों के परिवार को उचित मुआवजा देना चाहिए। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सवाल किया, जब प्रधानमंत्री ने अपनी गलती स्वीकार कर ली है, माफी मांग ली है, तो फिर मुआवजा देने में क्या दिक्कत है। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार के पास किसानों, मजदूरों और गरीबों के लिए पैसे नहीं हैं, लेकिन 3-4 पूंजीपतियों के लिए उसके पास, उनके पास पैसे की कोई कमी नहीं है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिएगा SPN9news। धन्यवाद।